इवन पाकिस्तान और चाइना को भी ये पता चला कि ये डील भी यहाँ पे साइन होगी, तो उनके तो होश फाख्ता हो गए हैं। क्यों?
AK mishra विदेशी मामलों के जानकार हमारे साथ जुड़ गए हैं। मिश्रा जी, आपका स्वागत है एनबी news पर।
Thank you, thank you.
Mishra ji, किस तरीके से देखते हैं रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का यह दौरा काफी अहम रहने वाला है?
जी जी, देखिए, वार लाइक सिचुएशन बनी हुई है और टू फ्रंट वार की अगर हम यहाँ पे बात करें, आपको पता होगा कि रशिया जो है ये सेलिब्रेट कर रहा है जब उन्होंने जर्मन के ऊपर विजय पाई थी सेकेंड वर्ल्ड वार में। मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूंगा गवर्नमेंट को कि इतना प्रोएक्टिव एक्शन उन्होंने लिया है। ये मीटिंग केवल ऐसा नहीं है कि उस जलसे में शामिल होने के लिए राजनाथ सिंह जी गए हैं, एक स्ट्रेटेजिक एमओयू भी वहां पे साइन होगा। खबरों में आप लोगों ने देखा होगा कि लगभग 20-22 इनको फाइटर प्लेन चाहिए और उसके साथ साथ कुछ ऐसे भी आर्म्स एंड एमुनेशन चाहिए, क्योंकि पास्ट में हमने सारे आर्म्स एंड एमुनेशन जो है रसिया से खरीदे हैं, ज्यादातर डील हमारी रशिया से होती थी। तो उनके कल पुर्जे भी होते हैं जिनको रिप्लेस करना होता है मेंटेनेंस के लिए, और एडवांस में ज्यादा क्वांटिटी में मंगा के रखना पड़ता है कि अगर वॉर, रियल वॉर अगर एग्जीक्यूट होती है दोनों देशों के बीच में, तो जो है कहीं से भी कमी न पड़े। तो इसको केवल इस चीज के लिए मत देखिए कि किसी एक जलसे में या फंक्शन में वो शामिल होने के लिए गए हैं। ये एक प्रोएक्टिव जो है सिचुएशन को मैनेज करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, हमारे डिफेंस मिनिस्टर का बहुत ही सोचा समझा और स्ट्रेटेजिक रणनीति है, स्ट्रेटेजिक विजिट है। जी
मिश्रा जी, और किस तरीके से देखेंगे आप, क्योंकि जिस तरीके से भारत और चीन के बीच में लगातार तनाव बढ़ रहा है, तो चीन को इससे क्या कुछ संदेश जाने वाला है, क्योंकि चीन के भी अधिकारी वहां पर मौजूद हैं।
देखिए, मैं आपको बताऊं, नो डाउट आपने सही बोला, वहां पे जो है आप देखिए पीएलए के भी ऑफिसर्स गए हुए हैं और चीन के पॉलिटिकल जो एग्जिस्टिंग पॉलिटिकल पार्टी है उनके भी लीडर गए हुए हैं। ये खबर जैसे ही पता चली इंटरनेशनल मीडिया में, शुरू में तो ये था कि इंडिया की तरफ से शायद रिप्रेजेंटेशन ना हो, लेकिन लास्ट मोमेंट पे ये चीज डिसाइड किया गया है और उनको भी, इवन पाकिस्तान और चाइना को भी ये पता चला कि ये डील भी यहाँ पे साइन होगी, तो उनके तो होश फाख्ता हो गए हैं। क्योंकि जिन विमान की डिमांड हम लोगों ने इमरजेंसी में की है, हमारे रक्षा मंत्री जिन मतलब सुपर फाइटर प्लेन्स की जो है, फाइटर जेट की जो डिमांड करने गए हैं, वो इतने ज्यादा भारी भरकम साबित होंगे चाइना के ऊपर, पूरे से पूरा वॉर गेम को ही चेंज कर दिया जाएगा। तो चीन और पाकिस्तान दोनों के होश फाख्ता हो गए हैं जब उनको असली रीजन पता चला कि भारत के रक्षा मंत्री का वहां विजिट करने का पर्पज क्या है। यहाँ पे फर्क ये है कि दूसरे देशों के जो भी मेहमान गए हैं वो आप उनको एक नॉर्मल विजिट समझिए कि एक फंक्शन हो रहा है, उनको इन्वाइट किया गया है। लेकिन यहाँ पे ठीक है, इन्विटेशन वगैरह, बाईलेटरल रिलेशन, ये सारी चीजें सही है। एक जो बहुत बड़ा स्ट्रेटेजिक पर्पज हम सॉल्व करने जा रहे हैं वो अपने देश के लिए एक बहुत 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 महत्वपूर्ण अचीवमेंट होगा।
कि हमको इमीडिएट सप्लाई ये सारी चीजें की जाएंगी, जो कि एयरफोर्स या डिफेंस के जो स्पेशलिस्ट हैं उन लोगों ने जो भी डिमांड की होगी हमारे सरकार से।
मिश्रा जी, तमाम अहम जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो विदेश मंत्री।